नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका सुप्रभात राजस्थान में। मैं हूं आपके साथ श्रुति श्रीवास्तव।
और मैं हूं आपके साथ आयुषी गुप्ता। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर। शाहपुरा के jahazpur से बड़ी खबर सामने आ रही है। पत्थरबाजी मामले में बड़ा अपडेट आया है। ग्रामीणों का जो धरना है वो समाप्त हो गया है।
तो बड़ी खबर आपको शाहपुरा के jahazpur से बता रहे हैं। ग्रामीणों का धरना समाप्त हो चुका है। विधायक गोपीचंद मीणा ने धरना समाप्त करने की घोषणा की है। विधायक गोपीचंद मीणा और ग्रामीणों का धरना प्रदर्शन समाप्त हुआ है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जिला प्रशासन ने सभी मांगों को फिलहाल के लिए मान लिया है।
तो ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। पत्थरबाजी मामले में बड़ी अपडेट आई है, क्योंकि कल भी तस्वीरें देखने को मिली थी जब एक बार फिर से जो है धरने पर ग्रामीण बैठ गए थे और उसके बाद से समझाइश की गई। जिला प्रशासन ने सभी मांगों को माना है और जो धरना है वो खत्म कर दिया गया है। शाहपुरा के jahazpur से ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। तस्वीरें भी आप देख पा रहे हैं, पुलिस प्रशासन वहां पर मौजूद, क्योंकि जो है माहौल वहां पर खराब हो गया था। चप्पे चप्पे पर पुलिस की तैनाती और जो है कल भी एक बार फिर से धरना शुरू कर दिया गया था। अब धरने को समाप्त कर दिया गया है।
Jahazpur में जल झुलनी महोत्सव के दौरान जुलूस निकाला जा रहा था, उसी दौरान जुलूस पर पत्थरबाजी की जाती है, जुलूस पर हमला किया जाता है। उसको देखते हुए लगातार विधायक गोपीचंद मीणा और हिंदू संगठन के विभिन्न लोग धरने पर बैठे हुए थे। 2 दिन से लगातार यह धरना जारी था। अब प्रशासन ने शर्तें मान ली गई है। हमारे साथ गोपीचंद मीणा है, बात करते हैं किन शर्तों पर धरना समाप्त किया जा रहा है, क्या क्या शर्तें मानी गई है,
हमारी जो प्रशासन से 5-6 मांगे थी, सारी प्रशासन ने हमारे प्रदेश के लोकप्रिय मुख्यमंत्री भजनलाल जी के निर्देश पे सारी मांगे प्रशासन ने हमारी मांग ली है बातें, और हम शांतिपूर्ण तरीके से हमारा धरना समाप्त कर रहे हैं। और अभी जो जो बातें प्रशासन से हमारे बीच में संवाद हुआ, एग्रीमेंट हुआ, उन बातों की अभी से पालना की जाएगी।
क्या क्या शर्तें मानी आपने, क्या क्या मांगी शर्तें मांगी?
हमारे लोगों को डिटेन किया, उनको रिहा करेंगे। अवैध जितने भी बाहर अतिक्रमण है वो अभी अभी से हटाया जाएगा, बुलडोजर चलेगा और 3 दिवस कार्य दिवस में इसके ध्वस्त करने के, इस मजार को ध्वस्त करने के लिए, इसके लिए मुख्यमंत्री जी को 3 दिन में जिला प्रशासन पॉजिटिव रिपोर्ट भेज के वहां से अतिक्रमण की परमिशन मांगेंगे 3 दिवस में।
तो धरना समाप्त होता है jahazpur में शांति है, धरना समाप्त होता है।
हाँ, शांति शांति।
देखिए, कहीं ना कहीं गोपीचंद मीणा लगातार वार्ता कर रहे थे, जो कोठड़ी प्रधान है, कई नेता यहाँ पर थे, हिंदू संगठन के लोग यहाँ पर थे, लगातार वार्ता कर रहे थे और प्रशासन ने उनकी मांगे मान ली है। लोगों में खुशी साफ नजर आ रही है। धरना इन्होंने यही समाप्त कर दिया है। वीडियो जर्नलिस्ट अंकुर सराठे के साथ राहुल कौशिक, News 18 Bhilwara.
और इधर जल झूलनी एकादशी के अवसर पर जहाजपुर कस्बे में निकाले जा रहे जुलूस पर पत्थरबाजी के मामले में लगातार धरना जारी था।
पर अब प्रशासन द्वारा सभी मांग जो है मान ली गई है और उसके बाद सबसे प्रमुख मांगों में से अतिक्रमण और अवैध कब्जे पर कार्रवाई करने की थी। उस पर तुरंत एक्शन लेते हुए विधायक गोपीचंद मीणा ने नगर पालिका प्रशासन के साथ मिलकर रातों रात इस कार्रवाई को अंजाम देने का काम शुरू कर दिया है और अतिक्रमण अवैध कब्जे पर पीला पंजा चला दिया है।
जहाजपुर में जल झुलनी का जो जुलूस निकल रहा था उस पर पत्थरबाजी की गई थी। 2 दिन से धरना चल रहा था पर वो धरना समाप्त हो चुका है। कई शर्तें रखी गई थी। एक महत्वपूर्ण शर्त रखी गई थी, जो अवैध कब्जे हैं, अवैध कैबिनें हैं, अवैध अतिक्रमण है, उस पर कार्रवाई की जाए। देखिए जेसीबी यहाँ पर चल रही है, पीला पंजा चलाया जा रहा है, जो अवैध अतिक्रमण है उसको हटाया जा रहा है। रातों रात ये कार्रवाई की जा रही है, पूरा ध्वस्त किया जा रहा है अतिक्रमण को। मैं चाहूंगा मेरे वीडियो सहयोगी आपको नजदीक से दिखाए कि किस प्रकार से इस अतिक्रमण को यहाँ से हटाया जा रहा है। देखिए पीला पंजा बहुत ही नजदीक पहुंच चुका है उस अवैध कैबिन के और उसे यहाँ से तोड़ा जा रहा है, यहाँ से हटाया जा रहा है। सरकारी लवाजमा यहाँ पे पहुंच चुका है। जो प्रशासन ने मांगे मानी थी उसमें एक मांग ये भी थी, कहीं ना कहीं इसको देखते हुए ये मांग पूरी की गई है और लगातार इसमें कार्रवाई की जा रही है। हमारे साथ एमएलए गोपीचंद मीणा है जहाजपुर के, जो यहाँ पर खुद मौजूद हैं इस पूरी कार्रवाई में। इनसे बात करने की कोशिश करेंगे। एमएलए साहब, मांगों में ये मांग भी थी जो आज पूरी हो गई।
हाँ, ये हमारी जनभावना के अनुसार सरकार ने मुख्यमंत्री जी के निर्देश पे ये बुलडोजर चला जाए।
ये किन पे बुलडोजर चलाया जाता है, किन के कैबिनेट है
ये जो जिन्होंने हमारे भगवान के बयान पे पत्थरबाजी की, उन अतिक्रमणकारियों पे ये बुलडोजर चलाया जा रहा है मुस्लिम समाज के लोगों को।
और कितनी कार्रवाई अभी रातों रात होगी?
जितनी भी कर पाएंगे हम सारी अवैध तोड़ने का पूरा प्रयास और भी कर रहे हैं,
तो आज रातों रात और भी कार्रवाई होगी? ये कार्रवाई कब तक जारी रहेगी?
लगातार जारी रही कार्रवाई।
देखिए मैं दिखाना चाहूंगा किस प्रकार से कार्रवाई को अंजाम दिया जा रहा है। नेस्तो नाबूद इस अवैध कब्जे को या अवैध अतिक्रमण को कर दिया गया है। ये जो कैबिन है पूरी तरह नेस्तो नाबूद कर दी गई है और लगातार एमएलए गोपीचंद मीणा यहाँ पर मौजूद हैं और इस कार्रवाई को अंजाम दिया जा रहा है। मैं फिर दिखाना चाहूंगा किस प्रकार से यहाँ पर पुलिस प्रशासन भी अलर्ट मोड पर है, पुलिस प्रशासन भी यहाँ पर पहुंचा है और आज जो प्रशासन में जो मांगे मानी गई थी उसमें एक मुख्य मांग ये भी थी, जो अवैध कैबिन होंगे, जो अवैध कब्जे होंगे, जो अवैध अतिक्रमण होगा उसको तोड़ा जाएगा। और आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि किस प्रकार से इस कार्रवाई को आधी रात में अंजाम दिया जा रहा है और कार्रवाई की जा रही है। पूरी रात ये कार्रवाई चलेगी और आने वाले दिनों में इस प्रकार की कार्रवाई प्रशासन द्वारा होती रहेगी। संतु सनाटे के साथ राहुल कौशिक, News 18 Bhilwara.
Kirori Lal Meena ने आज गृह राज्य मंत्री जवाहर सिंह बेढ़म से मुलाकात कर कांग्रेस राज में हुए कई घोटालों की जो फाइल है सौंप करके कार्रवाई की मांग की है।
माना यह भी जा रहा है कि किरोड़ी की कवायद के बाद पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की मुसीबतें बढ़ सकती हैं। कैसे, देखिए इस रिपोर्ट में।
गहलोत सरकार पर किरोड़ी प्रहार। डीओआईटीसी में हुआ 3500 करोड़ का भ्रष्टाचार। सीएम पीएम से भी ज्यादा टीएडीए उठा रहे अफसर। घपलेबाजों के खिलाफ दर्ज हो एफआईआर।
मेरे सूचनाओं के हिसाब से 50% थानेदार फर्जी हैं और उन सब फर्जियों को पकड़ने में लगेगा लंबा टाइम।
मंत्री पद से इस्तीफा दे चुके डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा इन दिनों अपनी चिर परिचित भूमिका में नजर आ रहे हैं। पहले सीएम को खत लिखकर एसआई भर्ती परीक्षा 2021 को रद्द करने की मांग के बाद अब डॉक्टर किरोड़ी ने गृह राज्य मंत्री बेढ़म को गहलोत राज में हुए घोटालों की फाइल सौंपी। जी हां, रविवार को डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा ने गृह राज्य मंत्री जवाहर सिंह बेढ़म से मुलाकात की और 6 पेज का ज्ञापन सौंपकर डीओआईटीसी महकमे में हुए फर्जीवाड़े का जिक्र किया। डीओआईटीसी में करोड़ों के घोटाले के आरोप हैं। 3500 करोड़ के घोटालों की शिकायत। गहलोत सरकार ने एसीबी को जांच की अनुमति नहीं दी। 10 मामलों में केस दर्ज करने की मांग है।
अगर व्यक्ति ये दौसा जाएगा जांच करने के लिए तो इसको पैसा मिलेगा 2,61,400 रुपये राजस्थान में। और अगर वो आगरा पहुंच गया तो उसको मिलेगा 4,95,666 रुपये पर डे। इतना टीएडीए तो किसी का नहीं होगा, मंत्री का, मुख्यमंत्री का भी नहीं है, प्रधानमंत्री का भी नहीं होगा। तो ये जो गड़बड़ घोटाला पिछले राज में हुआ है, इसके 10 FIR बनती है।
मंत्री जवाहर सिंह बेढ़म ने डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा को उचित कार्रवाई का भरोसा दिया।
मैंने अभी डीजी राजस्थान से बात की है कि जो मेरे समक्ष जो ज्ञापन आया है इसके प्रकरण के सारे तथ्यों की एक बार जांच हो और दूसरे कहीं दर्ज नहीं है प्रकरण तो इस पर प्रकरण दर्ज करके आगे कार्रवाई हो, जो भी मेरिट पे हो।
आपको बताते चलें कि डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा ने ही सबसे पहले आरपीएससी में भ्रष्टाचार का दावा किया था। डॉक्टर किरोड़ी ने कई बार एसओजी के दफ्तर जाकर अधिकारियों को कई गुप्त पत्र भी सौंपे थे, जिसके आधार पर ही एसओजी ने पेपर लीक का खुलासा करते हुए आरपीएससी के 2 सदस्यों को अरेस्ट किया था। Bureau report, news 18 Rajasthan.
और चलिए अब
और चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। आगामी उपचुनाव और निकाय चुनाव को लेकर कांग्रेस बीजेपी पर लगातार हमलावर है।
डोटासरा और कांग्रेस सांसद बीजेपी पर जमकर बरसे हैं और इसी पर देखिए यह रिपोर्ट।
कांग्रेस का करारा प्रहार, झूठे वादों से मिली सरकार,
झूठे वादे देश के प्रधानमंत्री से करा करके ये सत्ता लूटने का राजस्थान में काम किया।
One state one election, BJP कर रही कंफ्यूजन।
इन्होंने जानबूझ करके कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ये घोषणा बजट घोषणा में करवाई।
प्रदेश में सियासी पारा हाई है। कभी वन स्टेट वन इलेक्शन तो कभी ब्यूरोक्रेसी, कभी झूठे वादों का बयान तो कभी सरकार का कामकाज। इसे लेकर विपक्ष लगातार हमलावर है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष भाजपा सरकार पर जमकर बरसे। उन्होंने चूरू के रतनगढ़ में सरकार के कामकाज को लेकर मंत्रियों के इस्तीफे तक पर हमला बोला।
इससे 9 महीने में किसी चीज की तैयारी नहीं हुई। जो वादे इन्होंने किए थे वो सारे हवा हवाई हो गए। जनता परेशान है, हर वर्ग परेशान है। न बिजली की व्यवस्था है, न पानी की है, न सड़कें ठीक हो रही है, न अतिवृष्टि से लोग मर रहे हैं, हीट वेव से लोग मर रहे थे। इनके कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इन्होंने तो केवल हिंदू मुस्लिम करके और झूठे वादे देश के प्रधानमंत्री से करा करके ये सत्ता लूटने का राजस्थान में काम किया। आज न मुख्यमंत्री की चल रही है, न मंत्री की चल रही है, न विधायक की चल रही है, न प्रधान की, न जिला प्रमुख की, न कोई चेयरमैन की, न कोई मेयर की। पूरी ब्यूरोक्रेसी आई है, जो मर्जी है जो करे। मंत्री तो 2.5-2.5 महीने से इस्तीफा जेब में डाले घूम रहे हैं।
वहीं सीकर में गोविंद सिंह डोटासरा ने आगामी उपचुनाव को लेकर बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा कि उपचुनाव में भाजपा एक भी सीट नहीं जीतने वाली।
हरियाणा में कांग्रेस जीतेगी और बहुत अच्छे मार्जिन के साथ में जीतेगी। भारतीय जनता पार्टी का वहां सुपड़ा साफ होने वाला है। देखिए, वो तो पार्टी जिम्मेदारी देती रहती है और जो जिम्मेदारी पार्टी देती है उसका निर्वहन करते हैं। मुझे भी हरियाणा के लिए कहा गया है, सुख जी को भी कहा गया है, सचिन जी भी हैं और भी हमारे तमाम जितने भी नेता हैं उनको सबको साथ लेकर के हम हरियाणा में चुनाव प्रचार करेंगे। आशा करते हैं कि हमारे यहाँ उपचुनाव घोषित होने वाले हैं, तो पहले 6 थे, दुर्भाग्य से जुबेर साहब का इंतकाल हो गया है, तो ये 7 उपचुनाव हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि जल्दी उनकी घोषणा होगी और राजस्थान में सातों के सातों उपचुनाव में बीजेपी 0 पे रहेगी। वन स्टेट वन इलेक्शन, पहली बात तो ये बजट घोषणा का पार्ट नहीं होता है। इन्होंने जानबूझ करके कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ये घोषणा बजट घोषणा में करवाई। और वन स्टेट वन इलेक्शन के लिए पहले केंद्रीय कानून पंचायती राज का और यहाँ के स्टेट के जो नगर पालिका या पंचायती राज के जो कानून है उनमें इनको संशोधन करना पड़ेगा और वो संशोधन किस तरीके से कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, इसके बावजूद ये लोगों में कह रहे हैं कि हम 7 कराएंगे, 2025 में कराएंगे, 12 महीने आगे कराएंगे। ये इनके अधिकार क्षेत्र में नहीं है।
इधर सांसद भजनलाल जाटव ने भी बीजेपी पर करारा हमला बोला। उन्होंने केंद्र और प्रदेश की सरकार पर बड़े सवाल खड़े किए हैं और तानाशाह सरकार करार दिया। उन्होंने कहा कि प्रदेश में हालात ऐसे हैं कि बीजेपी के विधायक भी अपना काम नहीं करवा पा रहे हैं। दरअसल टोडा भीम कस्बे में कांग्रेस की ब्लॉक स्तरीय बैठक आयोजित हुई, जिसमें अतिवृष्टि से हुए नुकसान पर चर्चा हुई। उधर बैठक में सांसद के सामने ही कार्यकर्ताओं में कहासुनी हो गई, जिसे सांसद ने शांत करवाया।
भारतीय जनता पार्टी के विधायकों की नहीं चल रही है, हम तो विपक्ष के हैं। भारतीय पंचायत विधायक सुना नहीं आपने, उसके अपने वहां के लालसोट के जो विधायक उन्होंने क्या बोला था रामविलास जी ने, विधायक नहीं मिल सकते मंत्रियों से और मंत्री नहीं मिल सकते मुख्यमंत्री जी से। सरकार द्वेषतापूर्वक काम कर रही है, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैंने जो कहा बिल्कुल सही कहा है। जब भाजपा के विधायकों की यह हाल है तो आप समझ सकते हो हमारा काम है विपक्ष की, हमारा प्रतिपक्ष का काम है जनहित के मुद्दे उठाना।
प्रदेश में उपचुनाव के बयार बहने के बाद सियासी गर्मियां बढ़ गई हैं। अब देखना यह होगा कि उपचुनाव की बयार का रुख किस तरफ जाता है। Bureau report, news 18 Rajasthan.
और अब बात बड़ी खबर की, क्योंकि 3 दिन के गुजरात दौरे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रहने वाले हैं। आज गुजरात को 800 करोड़ की सौगात देंगे पीएम मोदी।
तो सूर्य घर फ्री बिजली योजना के लाभार्थियों से भी मिलेंगे। अक्षय ऊर्जा निवेशक सम्मेलन में पीएम शामिल होंगे। ऊर्जा, सड़क, आवास योजनाओं का उद्घाटन पीएम करेंगे। और साथ ही आज से आपको बता दें कि देश की पहली वंदे भारत मेट्रो भी शुरू होने जा रही है। आज वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिखाने वाले हैं। तो गुजरात दौरे पर प्रधानमंत्री रहने वाले हैं, ये बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं।
और समझदार लोग आकर्षक ऑफर और अनजान कॉल से सावधान रहने की सलाह देते हैं।
लेकिन कुछ लोग इस सलाह को दरकिनार कर आफत मोल ले लेते हैं। ऐसी एक खबर झुंझुनू से आई है। क्या कुछ ये पूरा मामला रहा, समझिए इस रिपोर्ट में।
युवती ने फोन कर बुलाया, रईस को जाल में फंसाया, खाली मकान में ऐसा काम, वारदात जान जमाना हैरान। आवाज ऐसी जिसे सुनकर लोग अपनी तमन्नाओं को आसमान में उड़ान भरने की खुली छूट दे देते हैं। बातों का सिलसिला चल पड़ता है। इश्क का ऐसा तीर लगता है कि जिंदगी भारी लगने लगती है। लेकिन ख्यालों में रहने भर से कोई भला कब तक अपने दिल को समझा पाता है, इसीलिए एक अदद मुलाकात की जरूरत बढ़ जाती है और इस तरह पीड़ित खुद शिकार के बिछाए जाल में खुशी खुशी उलझने चला जाता है। पहली मुलाकात के बाद ही दिन का चैन और रातों की नींद हराम हो जाती है। पीड़ित अपनी कमाई से भी हाथ धोने लगता है, लेकिन पीड़ित पर बदनामी का डर इस कदर हावी रहता है कि वो अपनी तिजोरी के दरवाजे खोलकर चुपचाप अपनी दौलत लुटते देखता और हाथ मलता रह जाता है। लेकिन जब कोई पीड़ित पुलिस के दरवाजे पर दस्तक देने पहुंच जाता है तो पुलिस को कार्रवाई करनी ही पड़ती है। ऐसा ही एक केस दर्ज करने के बाद झुंझुनू के कोतवाली पुलिस ने जांच शुरू की तो हनी ट्रैप से जुड़ा एक चौंकाने वाला सच सामने आया। पीड़ित के मुताबिक 3 अगस्त को एक अनजान लड़की का फोन आया था। लड़की ने कहा कि उसका शहर में मंड्रेला रोड पर बिकाऊ प्लॉट है। चूंकि प्लॉट सस्ती कीमत पर बिक रहा था, इसीलिए उसी दिन दोपहर में जमीन देखने चला गया।
3 तारीख 8वें महीने की कि साहब मुझे किसी लड़की ने मेरे से संपर्क किया और संपर्क करके मुझे अपने जाल में फंसा के और अपना प्लॉट दिखाने के बहाने से मुझे मंडेला रोड पर ले गए और वहाँ प्लॉट पर योजनाबद्ध तरीके से पहले उन्होंने अपने साथी लोगों को वहाँ बुला रखा था। जैसे मैं वहाँ पहुँचा उन लोगों ने जबरन मुझे पकड़ लिया।
पीड़ित ने रिपोर्ट में बताया कि वो अपनी कार लेकर आगे बाइक पर चल रही लड़की के पीछे पीछे प्लॉटिंग वाले स्थान पर पहुंचा। पहले से वहां 4 लोग मौजूद थे। इसके बाद पीड़ित को एक मकान में ले जाया गया। वहां उससे मारपीट की गई। कार, एटीएम और मोबाइल छीनते हुए उससे 50,000 रुपए मांगे गए। नहीं देने पर लड़की से आरोप लगवाने की बात कही गई।
कहा कि तू मेरी बहन या मेरी जो जानकार महिला है उसको यहाँ पर कैसे लेकर आया, तेरे खिलाफ छेड़छाड़ का और दुष्कर्म का मुकदमा दर्ज करवाएंगे, अगर तुझे राजीनामा करना है तो पैसे देके राजीनामा कर ले, नहीं तो जो है तेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाएंगे। इस तरह से मुझे ब्लैकमेल किया, मेरे साथ मारपीट करी और मेरे मोबाइल फ़ोन, कागजात वगैरह गाड़ी को छीन कर ले गए। और इस घटना को अंजाम देने के पश्चात भी उन्होंने लगातार मेरे से फोन पर संपर्क किया।
मामले की जांच कर रहे एसआई सुरेश रोलन ने बुढ़ानिया निवासी अजय कुमार, जीवा का बास निवासी अजय चौधरी और नयासर निवासी शुभम बुढ़ानिया को गिरफ्तार कर लिया है।
3 मुलजिम पकड़े हैं, जो एक तो अजय चौधरी है, दूसरा अजय कुमार है, तीसरा जो है शुभम बुढ़ानिया है। इन तीनों को हमने अपने उनके मस्कन गांव निवास स्थान से उनको पकड़ा है और पकड़ के उनको अरेस्ट किया है। पकड़ में बाद अनुसंधान जिनको आज पेश कोर्ट में करते हुए हमने उनका पेशी रिमांड लिया है, जो 3 दिन के लिए पुलिस रिमांड पर है। और इन 3 दिनों के दौरान जो प्रकरण की घटना घटी है उसमें अन्य जो लोग शरीक है उनके बारे में अनुसंधान किया जाएगा। घटनास्थल का दोबारा से तस्दीक किया जाएगा।
पुलिस का कहना है कि मामले में पीड़ित ने कुछ समय पहले 35 लाख रुपए में खेत बेचा था। इसकी जानकारी इस युवती को थी, इसीलिए उसने अपने साथियों के साथ मिलकर साजिश रची। गैंग में पहले 2 से 3 लोग जुड़े, इसके बाद 5 से 7 लोगों का गिरोह बनाया गया। पूरी योजना के साथ पीड़ित से लाखों रुपए ऐंठने की साजिश रची गई थी, लेकिन पीड़ित ने हौसला नहीं खोया और पुलिस में रिपोर्ट दे दी।
इसके बाद युवक ने कोतवाली थाने में मामला दर्ज करवाया। कोतवाली पुलिस ने मामले में जांच करते हुए 3 युवकों को गिरफ्तार किया है। इनमें से अजय चौधरी पर पूर्व में भी हनी ट्रैप का मामला दर्ज है, तो वहीं आरोपी युवती भी हनी ट्रैप के मामले में वांछित है। कोतवाली पुलिस युवती की तलाश कर रही है। करसन सिंह शेखावत, न्यूज़ 18 राजस्थान, झुंझुनू।
और चलिए रुक करते हैं बड़ी खबर की ओर। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा अहमदाबाद में, आपको बता दें कि अहमदाबाद में ऊर्जा पर होने वाले समिट में शिरकत करेंगे।
रिव्यू वन एनर्जी को लेकर अहमदाबाद में आयोजित ये समिट हो रहा है, जिसमें शिरकत करने के लिए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा पहुंचे हैं। दोपहर बाद तक अहमदाबाद से लौटेंगे भी राजस्थान के लिए। अलवर में संघ प्रमुख डॉक्टर मोहन भागवत से मुलाकात भी कर सकते हैं सीएम भजनलाल।
तो अहमदाबाद से लौटकर अलवर मुख्यमंत्री भजनलाल जा सकते हैं, ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। अभी अलवर प्रवास पर संघ प्रमुख डॉक्टर मोहन भागवत हैं और आज जब लौटेंगे सीएम भजनलाल तो उसके बाद से मुलाकात का उनका कार्यक्रम बताया जा रहा है। 1 बजे तक जो है वो लौट आएंगे अहमदाबाद में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा। ये बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं। ऊर्जा पर होने वाले समिट में शिरकत सीएम भजनलाल करेंगे।
और एक नजर टॉप 10 खबर।